हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं आपका हरियाणवी दोस्त अमित धमतानवी। जैसे कि दोस्तों मैंने पिछली वीडियो में बताया था, उसका लिंक भी मैं आपके आई बटन में इधर ऊपर दे दूंगा। Counselling दोस्तों, हमने तब एजुकेशन और Carrier counselling के बारे में बात की थी दोस्तों, तो ये टॉपिक यहीं पे ख़त्म नहीं हो जाता है। Counselling दोस्तों, Counselling मतलब मदद। आज के दौर में या किसी भी दौर में, पुराने टाइम पे हर आदमी को दोस्तों मदद की ज़रूरत होती है। और ज़रूरी नहीं होता कि वो मदद या फिर वो साथ या फिर वो विश्वास हमें अपने पेरेंट्स से, अपने बड़े भाई, छोटे भाई या किसी अपने अच्छे दोस्त से मिल पाए। कभी-कभी तो दोस्तों ऐसा होता है कि हमारे बहुत से दोस्त होते हैं और हम उनसे सब चीज़ें डिस्कस करते हैं, लेकिन ज़िंदगी की कुछ ऐसे पहलू आ जाते हैं या फिर आदमी ज़िंदगी के कभी-कभी ऐसे मोड़ पे आके खड़ा हो जाता है कि वो बात अपने बेस्ट फ्रेंड से भी दोस्तों नहीं कर सकता है। तो तब दोस्तों उस टाइम पे जाके हमें एक साइकोलॉजिस्ट या फिर counsellor की ज़रूरत पड़ती है। तो counsellor दोस्त, जैसे साइकोलॉजिस्ट मैंने बोला, वो दोस्तों प्रोफेशनल होते हैं, डॉक्टर होते हैं, वो दिमाग के डॉक्टर होते हैं, आपके दिमाग को वो पढ़ सकते हैं। बहुत से पैरामीटर्स होते हैं दिमाग को पढ़ने के या आपकी फीलिंग्स को जानने के, आप किस दौर में गुजर रहे हैं, आप किसी चीज़ के बारे में क्या सोच रहे हैं, वो counsellor जो साइकोलॉजिस्ट होता है दोस्तों वो बहुत ईजीली फाइंड आउट कर सकता है। या फिर कुछ ऐसे जो अपने माइंड के जो न्यूरो के कुछ टेस्ट अगर करवाने पड़े वो भी आपको वो रिकमेंड कर सकता है। मेनली तो दोस्तों ये होता है कि जो चीज़ें हम अपने, अपने बेस्ट फ्रेंड या अपने पेरेंट्स या फिर किसी से जो डिस्कस नहीं कर सकते हैं, जो ऐसी चीज़ें हमारे दिमाग में चलती रहती हैं, तो हम एक counsellor के पास, साइकोलॉजिस्ट के पास दोस्तों जा सकते हैं। साइकोलॉजिस्ट हर चीज़ों को, सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात ये होती है दोस्तों, वो प्रोफेशनल होता है। जैसे एक लॉयर प्रोफेशनल होता है, वो प्रोफेशनली आपके केस को हैंडल करता है, ऐसे ही साइकोलॉजिकल जो counsellor होता है वो आपके केस को बड़ा प्रोफेशनल तरीके से और बड़ा गुप्त तरीके से मैं हैंडल करता है। वो अगर आपको कुछ भी प्रॉब्लम हो, कोई भी टॉपिक हो, तो वो उस, वो बात आपके और उस counsellor के और वो जो उसकी counselling सीट के अंदर तक दफन रहती है कि जब तक आप उसको नहीं ओपन करवाना चाहोगे। तो इसलिए दोस्तों counselling की और साइकोलॉजिकल counsellor की हमें ज़रूरत पड़ती है। अब जैसे अगर हम मान के चलें कि एक बच्चा है या फिर कोई एक लड़का है या फिर कोई एक लड़की है, जिसको एक एग्जाम्पल के तौर पे हम मान के चलें कि उसको मतलब उस पेरेंट्स उसको मैरिज के लिए फोर्स कर रहे हैं और वो रेडी नहीं है, और उसके रेडी ना रहने के या उसके तैयार ना रहने के दोस्तों बहुत से कारण हो सकते हैं। वो अपने पैरों पे नहीं खड़ा हुआ हो, या उसको शादी जैसे वर्ड से, रिश्ते से उसको डर लगता हो, या वो वैसे लगता हो कि शादी करना एक बहुत पचड़े वाली बात होती है, बच्चों को संभालना एंड कैसे, मतलब एक लड़की सोचती है कि कैसे किसी कै, कै, पता नहीं कैसे लड़के से कैसे आदमी से शादी होगी, या फिर एक लड़का सोचता है पता नहीं कैसी लड़की से शादी होगी एंड अभी तो ज़िंदगी बहुत आज़ाद है। तो उस तरीके से ऐसे मतलब एक, एक जस्ट छोटा सा एग्जांपल ले रहा हूँ मैं। तो वहाँ पे अगर जैसे या फिर कोई और उसके पर्सनल कोई इश्यूज़ हों, मेडिकल कुछ इश्यूज़ हों, उसके हार्मोन के कुछ इश्यूज हों, मतलब उसको लड़के, एक लड़के को लड़की पसंद ही ना हो और लड़के पसंद हो, और एक लड़की को लड़के पसंद ही ना हो, एक लड़की पसंद हो, तो फिर वो वहाँ पे और वो चीज़ें वो अपने पेरेंट्स को या अपने किसी दोस्त को बता ना पा रहा हो, तो ऐसी जगह पे, ऐसे मोड़ पे, एक एग्जांपल के तौर पे मैं ले रहा हूँ, तो एक ऐसे उस वक्त पे counsellor की ज़रूरत पड़ती है, साइकोलॉजिकल counsellor की भी ज़रूरत पड़ती है। तो उस वक्त जाके हम counsellor को अपनी बात बता सकते हैं और शायद वो counsellor हमारे इन चीज़ों का काफ़ी हमें हेल्प भी कर सकता है उस सिचुएशन से बाहर आने के लिए। और वही counsellor फिर हमारी counselling करने के बाद हमारे पेरेंट्स को बुला के अपनी, हमारी प्रॉब्लम्स जो हम अपने पेरेंट्स को या अपने बेस्टीज़ को हम नहीं बता पा रहे हैं, वो counsellor बता सकता है कि इसके ये ये रीज़न है। क्योंकि दोस्तों समाज और ये टाइम इतना फास्ट ग्रो कर रहा है, लोगों की थॉट्स, लोगों के बहुत सब कुछ चेंज हो रहा है और लोगों के पास वक्त नहीं है किसी के पास वक्त देने के लिए। स्मार्टफोन आ गए हैं और सोशल मीडिया आ गया है, बिजी रहते हैं लोग और मतलब इतने बिजी रहते हैं कि उनके पास अपने पर्सनल जो कुछ खुद पर्सनल मतलब इतने बिजी रहते हैं, अगर आदमी को वॉशरूम जाना है तो वो वॉशरूम को भी डिले करता रहता है कि थोड़ी देर में चलता हूँ, और जैसे फेसबुक को, यूट्यूब को, चीज़ों को स्क्रॉल करते रहते हैं और टाइम को करते रहते हैं, और फिर उस टाइम पे उनकी दिमाग की क्रिएटिविटी भी चली जाती है। प्रॉब्लम को, प्रॉब्लम का जो खुद सॉल्यूशन आदमी ढूंढ सकता है, वो सॉल्यूशन ढूंढने की उसकी क्रिएटिविटी वो ख़त्म हो जाती है। ऐसे सिचुएशन में आदमी हो जाता है कि अपने आप को वो ऐसे कंट्रोल नहीं कर पाता, उसको ऐसे ज़िंदगी बहुत खूबसूरत होती है और उसकी ज़िंदगी में कुछ ज़्यादा सी उथल पुथल नहीं होती है, फिर भी उसको ऐसे लगता है कि पता नहीं ज़िंदगी में कुछ मिसिंग है, पता नहीं क्या है, बस ऐसे ही है। तो ये सब चीज़ें धीरे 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 करके फिर एक फिर लास्ट स्टेज में दोस्तों depression बन जाता है। बिना कुछ होते हुए आदमी को लगता है कि मेरी कोई वैल्यू ही नहीं है, क्या है ये सब, ऐसे लगता है कि मेरी, आदमी के पास सब कुछ होते हुए, बहुत ऐसा नहीं है दोस्तों ये गरीब आदमी को ज़रूरत पड़ती है, जो आदमी बिजी रहेगा ना वो शायद खुश रहे, लेकिन आदमी जब आदमी के पास सब कुछ जब हो जाता है, फ्री हो जाता है, फिर आदमी लगता है कि मेरे पास, उसके पास सब कुछ होते हुए भी उसको लगता है कि मैं यूजलेस हूँ, मेरा कोई यूज़ नहीं है या मेरी मेरे को कोई वैल्यू नहीं देता है। तो इन चीज़ों में आदमी फिर डिप्रेस हो जाता है। धीरे धीरे depression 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 होते होते दोस्तों फिर वो सोसाइटिकल आत्महत्या की तरफ कदम उठाना शुरू कर देता है। बात कुछ भी नहीं होती है दोस्तों, सिर्फ एक छोटी सी बात होती है जिसको अगर डिस्कस करे तो उसका शायद सॉल्यूशन निकल सकता है। इमीडिएट नहीं तो हफ्ते में, दस दिन में, एक साल तक counselling चलती रहेगी। और बातों को जब दोस्तों देखो, दिल के दर्द जब तक किसी को नहीं बताओगे ना तो किसी को पता नहीं चलने वाला ना आप किस सिचुएशन या कैसे दौर से गुजर रहे हो। तो और हम दिल के दर्द सबको नहीं बता सकते क्योंकि हमें अपनी सिक्रेसी या फिर हमें समाज में बेइज्जत होने का या हमारी हंसी उड़ने का डर रहता है। तो उस टाइम पे, ऐसे वक्त में हम counsellor के पास, साइकोलॉजिकल counsellor के पास, अगर आपका मैरिज से रिलेटेड इश्यू है तो मैरिज counsellor के पास जा सकते हैं। तो ये, ये, ये चीज़ें आपको ज़िंदगी में काफ़ी हेल्प करेंगी अपने दिमागी तौर पर स्ट्रॉन्ग होने के लिए। अगर आप में मोटिवेशन की कमी है, आप पढ़ना चाहते हैं, आप, आपको लगता है मुझे पढ़ना है पढ़ना है, लेकिन आप पढ़ नहीं पाते हैं, मोटिवेशन की कमी है, क्योंकि कोई भी काम आप दोस्तों तब करते हो जब आपको दिल में आपको ये होता है ना, एक डिज़ायर होती है, डिज़ायर, वो डिज़ायर, वो भूख अगर उस काम को पाने की, उस चीज़ को पाने की अगर नहीं होगी ना, तो आपको वो, आप वो काम नहीं कर पाओगे। तो counsellor उस डिज़ायर को, उस भूख को तुम्हारे अंदर वो मोटिवेशन भरता है, वो तुम्हें सिखाता है। मोटिवेशनल जो counsellor होते हैं, मोटिवेशनल जो स्पीकर होते हैं, वो आदमी को एकदम ट्रांसफॉर्म कर देते हैं कि यार अगर हफ्ते दस दिन तक मोटिवेशन का क्लास लेने के बाद, सेमिनार अटेंड करने के बाद आदमी को लगता है हाँ मैं भी हूँ, मेरी, मैं भी इस समाज में हूँ और मेरी भी कोई वैल्यू है, मैं भी कुछ कर सकता हूँ। और दोस्तों बहुत सारे एग्जाम्पल्स पड़े हैं लोगों के कि उन्होंने counselling के बाद और मोटिवेशनल counselling के बाद बड़ा अच्छा रिस्पॉन्स किया और बहुत अच्छे अच्छे ज़िंदगी में काम किए हैं और बहुत अच्छे अच्छे मुकाम हासिल किए हैं। तो दोस्तों आप इसी तरीके से जिस भी आप टॉपिक, जिस भी आप सिचुएशन में हो, मैरिज की सिचुएशन में फंसे हो, आफ्टर मैरिज की सिचुएशन में फंसे हो, मैटरनल स्टेटस आपका अच्छा नहीं है तो मैरिज counsellor के पास जा सकते हो, एजुकेशन में आपको प्रॉब्लम है तो एजुकेशनल counsellor के पास जा सकते हो, Carrier में कोई प्रॉब्लम है तो Carrier counsellor के पास जा सकते हो, साइकोलॉजिकल आपके दिमाग में कोई ऐसा है, कुछ वहम है, कोई बातें ऐसी घर कर गई है जिसकी वजह से आप कुंद रहे हो, तो आप साइकोलॉजिकल counsellor के पास जा सकते हो। तो मेन मेरा इस वीडियो में मेरा कहने का दोस्तों यही था, एज ए फ्रेंड मैंने अपने दो चैनल का नाम दोस्त इसीलिए रखा है कि हम उस तरीके से हम बात कर सकें कि जैसे एक दोस्त बैठ के सामने बैठ के आपसे बात कर रहा है और आपकी बात सुन रहा है, शायद आपकी तरह की सिचुएशन में शायद वो लड़का या फिर वो भी गुजरा हो, तो इसीलिए मैं ये चीज़ें डिस्कस करता हूँ। तो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही, और आगे कुछ ऐसे ही टॉपिक के साथ फिर हम आपसे मुलाकात करेंगे और बात करते रहेंगे। और हम वो टॉपिक दोस्तों, मैं बार-बार बोलता हूँ, मैं हर एक उस टॉपिक पे बात करूंगा दोस्तों जो सीधा आपकी और मेरी ज़िंदगी से संबंध रखता है, हमें दूसरों से मतलब नहीं है। जिस, जो, जिसका संबंध आपकी और मेरी ज़िंदगी से है, जो कुछ मैंने मान लो फील किया है, तो मैं चाहता हूँ या फिर हम डिस्कस कर सकते हैं, शायद आप भी ऐसा फील कर रहे हो तो आपको थोड़ा रिलैक्स मिलेगा ये वीडियो देख के या सुन के, और हमारी दोस्ती आगे बढ़ेगी और आपकी ज़िंदगी में पॉजिटिविटी आएगी। तो दोस्तों आप फिर आपके परिवार में पॉजिटिविटी आएगी और संसार में, दुनिया में पॉजिटिविटी आएगी। और यही है दोस्तों, हाँ, कोई आदमी सेटिस्फाई नहीं है इस दुनिया में, कोई संतुष्ट नहीं है, लेकिन सारी दुनिया दुखी है। वो दुखी किससे है कि अपने दिमागी, अपने मन में दुखी है, वो अपने मन में सोच सोच के दुखी है। ऐसा कोई रीज़न नहीं है, ऐसा कौन आदमी है जिसके पास दुख नहीं है। हर, हर जिन, हर आदमी की ज़िंदगी में दोस्तों दुख है, बस दुख रहेंगे और दुख तो आते रहते हैं, जाते रहते हैं और होने भी चाहिए दोस्तों। दुख नहीं होंगे तो हमें सुखों की अनुभूति और जो सुख जो हमारी ज़िंदगी में होते हैं, जो हमें खुशियाँ मिलती है, फिर हम उनको वैल्यूज़ कैसे दे पाएंगे, फिर फ़र्क क्या होगा। तो इसलिए सुख और दुख तो चलते रहते हैं और सुख है तो दुख है और दुख है तो दोस्तों सुख है। तो बस इतना ही, वीडियो काफ़ी लंबी हो गई है दोस्तों। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।